आईए जानते हैं आस्ट्रोलिया में हुई एक ऐसी जंग के बारे में जो इंसानों के साथ नहीं बलके जानवरों के साथ हुई थी जिसमें इंसान बुरी तरहा से हार चुके थे दरसल इस वार को दे ग्रेट एमू वार के नाम से जाना जाता है चानी के साड़े 5 फिट लंबा और 45 किलो वजनी एमू एक पक्षी है दरसल सन 1932 में वेस्ट आस्ट्रोलिया में जो भी खेत मौजूद थे वहाँ इन एमूज ने तबहा ही मचा दी थी जो 40 या 50 नहीं बलके पूरे 20,000 की तादाद में मौजूद थे दरसल आमूज का ये जूंड अकसर आकर किसान की फसलों को बरबाद करता चला जा रहा था जिससे परेशान होकर किसानों दुवारा ये बात आस्ट्रोलियन गवर्मेंट तक पहुंची तो आस्ट्रोलिया के एमर्जेंसी डिफें को उस जगा पर भेज दिया जिसमें सबसे पहले इन्होंने दो नहोंबर सन 1932 को तकरिबन 50 आमूज पर हमला किया था लेकिन जब तक ये उन्हें शूट करते तब तक आमूज वहां से गायब हो चुके थे जिसके बाद 4 नहोंबर को तकरिबन 1000 आमूज पर दूसरा हमला कि जिसमें से इन्होंने 12 आमूज को मार गिराया और जब तक ये बाकी के आमूज को शूट करते इनके मशिन गंज जाम हो चुके थे जिसके दोरान सभी आमूज वहां से भी फरार हो गए दरसल कुछ तियोरिस के मताबिक